नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आदिवासी सेंगेल अभियान ने 30 को की भारत बंद की घोषणा। सरना धर्म कोड की मांग को लेकर 30 दिसंबर को भारत बंद बुलाया गया है। इसका आह्वान आदिवासी सेंगेल अभियान ने किया है। इसे लेकर मोराबादी मैदान में बैठक हुई। इसमें संथाल, हो, मुंडा, उरांव, लोहरा आदिवासी समाज के प्रतिनिधि शामिल हुए। अध्यक्षता सेंगेल के राष्ट्रीय अध्यक्ष साल खान मुर्मू ने की है। उन्होंने बताया कि भारत बंद को सफल बनाने के लिए 13 दिसंबर को गुमला, 14 को लोहरदगा, 15 को खूंटी और 16 दिसंबर को रांची में सरना धर्म कोड के प्रतिनिधियों के साथ सभा होगी। वहीं सभा को सुमित्र मुर्मू, फूलचंद तिर्की, भुवनेश्वर लोहरा, गणेश गगराई, सुशील उरांव, देवनारायण मुर्मू, सोमा मुर्मू, सुभाषिनी पूर्ति सहित अन्य संबोधित करेंगे। बैठक में केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष फूलचंद, संरक्षक भुवनेश्वर, महासचिव संजय तिर्की, उपाध्यक्ष प्रमोद एक्का, विनय उरांव के अलावा आदिवासी छात्र संघ के सुशील उरांव भी उपस्थित रहेंगे। मैट्रिक इंटर परीक्षा में होगा बदलाव, ओएमआर सीट पर नहीं होगी परीक्षा। मैट्रिक इंटर की परीक्षा प्रोग्राम में बदलाव होगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा संशोधित कार्यक्रम जल्द ही जारी किया जाएगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा वर्ष 2024 में होने वाली मैट्रिक इंटर परीक्षा का प्रोग्राम 17 नवंबर को जारी किया गया था। जैक द्वारा ओएमआर सीट व उत्तर पुस्तिकाओं दोनों पर परीक्षा लेने की बात कही गई थी। अब ओएमआर सीट पर परीक्षा नहीं ली जाएगी। अब पूरी परीक्षा केवल उत्तर पुस्तिका पर होगी। इस कारण पूर्व में जारी प्रोग्राम में बदलाव किया जाएगा। बता दें, पहले 40 नंबर की परीक्षा ओएमआर सीट व 40 नंबर की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर होती थी। दोनों के लिए अलग अलग समय निर्धारित था। वहीं परीक्षा को लेकर निर्धारित समय में बदलाव किया जाएगा। इधर अगले वर्ष से मैट्रिक इंटर उत्तर पुस्तिका मूल्यांकन के दौरान केंद्र से ही प्राप्तांक ऑनलाइन भेजने की तैयारी की जा रही है, जिससे कि रिजल्ट जल्द से जल्द जारी किया जा सके। सूखा राहत के लिए केंद्र से नहीं की गई सहायता राशि की मांग। झारखंड के किसान लगातार सूखे की मार झेल रहे हैं। इस साल 21 जिलों के करीब 210 प्रखंड ऐसे थे जहां औसत से कम बारिश हुई है। लिहाजा 18 लाख हेक्टेयर में धान की फसल लगने के लक्ष्य की तुलना में महज 11 लाख हेक्टेयर में ही धान की बुआई हो पाई। ऐसे में किसानों की परेशानी समझी जा सकती है। पिछले साल तो और भी खराब स्थिति थी, महज 8 लाख हेक्टेयर में धान की फसल लगाई गई थी। अब सवाल है कि केंद्र सरकार से सूखा प्रभावित किसानों के लिए सहायता राशि का दावा क्यों नहीं किया गया, क्योंकि संशोधित सूखा नियमावली 2020 के तहत राज्य सरकारों को 31 अक्टूबर तक दावा पेश करना होता है।
झामुमो गूंगो बहरों की सरकार नहीं, सबकी सुनती है। सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कोडरमा के बांगीटांड स्टेडियम में आपके द्वार सरकार कार्यक्रम को संबोधित करने के लिए आए थे। जेजे कॉलेज झुमरी तिलैया में सीएम के हेलीकॉप्टर के लैंड होते ही उनका जोरदार स्वागत किया गया। स्टेडियम में ढोल नगाड़े बजने लगे। अपने मुख्यमंत्री की एक झलक पाने और उन्हें सुनने के लिए कार्यक्रम स्थल पर लोगों की भीड़ जुटी। बता दें, कुछ ही क्षण बाद मुख्यमंत्री ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। फिर हेमंत सोरेन ने अपना संबोधन शुरू किया। इस दौरान मंच के आगे सीएम ने नारे लगा रही महिलाओं से आवेदन लेकर लाने का निर्देश दिया गया। मुख्यमंत्री ने कहा कि यह गूंगे बहरों की सरकार नहीं है, यह सरकार सबकी सुनती है। राज्य सरकार की ज़िम्मेदारी है कि लोगों की सेवा करना, उनका विकास करना। मुख्यमंत्री ने आगे कहा, अधिकारियों से सही जानकारी नहीं मिलती। पहली शिविर में 35 लाख आवेदन आए, वहीं दूसरी शिविर में 35 लाख आवेदन आए। पूर्ववर्ती सरकार ने आवेदन देखकर सर पकड़ लिया है। Jharkhand में नफरत के खिलाफ 8 से 12 दिसंबर तक पदयात्रा। Jharkhand में 8 से 12 दिसंबर तक नफरत के खिलाफ ढाई आखर प्रेम पदयात्रा होगी। यह यात्रा समाज में फैल रही नफरत को मिटाने के लिए एक सांस्कृतिक पदयात्रा समता, बंधुता और एकता के नाम निकाली जा रही है, जिसका नाम अढ़ाई आखर प्रेम है। इसकी जानकारी पत्रकारों को संबोधित करते हुए एपटा भारतीय जन नाट्य संघ रांची जिला अध्यक्ष पंकज मिश्रा ने दी है। वहीं उन्होंने बताया है कि यह पदयात्रा राजस्थान से भगत सिंह की जयंती 28 सितंबर 2023 से शुरू हो चुकी है। यह यात्रा गांधी के शहादत की तारीख 30 जनवरी को दिल्ली में खत्म होगी। आपको बता दें कि राजस्थान, बिहार, पंजाब, उत्तराखंड, उड़ीसा, जम्मू, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक से होते हुए यह यात्रा 8 दिसंबर से 12 दिसंबर तक Jharkhand में होगी। कुख्यात अमन सिंह की हत्या से जेलर समेत सात कर्मी निलंबित। उत्तर प्रदेश के गैंगस्टर अमन सिंह की हत्या में प्रयुक्त पिस्टल पुलिस ने धनबाद जेल से बरामद कर ली है। जेल से दो पिस्टल बरामद हुए हैं। दोनों से अमन को गोली मारी गई है या फिर एक से, यह अभी स्पष्ट नहीं हुआ है। अमन सिंह पर कुल नौ गोली दागी गई थी, जिसमें से छह गोली लगी है। तीन गोली निशाने पर नहीं लगी थी। इससे इसकी संभावना बढ़ गई है कि एक से अधिक ने मिलकर गोली मारी है। इधर लापरवाही बरतने वाले जेलर मुस्तकिम अंसारी को तत्काल प्रभाव से निलंबित एवं स्थानांतरित करते हुए उनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई चलाने का निर्देश दिया गया। साथ ही मंडल कारा चातरा के जेलर दिनेश कुमार को तत्काल प्रभाव से धनबाद का जेलर बना दिया गया है। वहीं जेल आईजी उमाकांत सिंह एवं आईजी सीआईडी असीम विक्रांत मिंज के निरीक्षण के बाद इसकी घोषणा की है।
फूलो झानो आशीर्वाद योजना की राशि अब पचास हजार, Cm Hemant की घोषणा। फूलो झानो आशीर्वाद योजना के लाभुकों को अब पचास हजार रुपये सहायता राशि दी जाएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कोडरमा में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के दौरान यह घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार फूलो झानो आशीर्वाद योजना के जरिए हड़िया दारू बेचने वाली महिलाओं को सम्मानजनक आजीविका से जोड़ रही है। इन महिलाओं को स्वावलंबी बनाने के लिए पहले दस हजार रुपये आर्थिक सहायता दी जाती थी, जिसे बढ़ाकर पचास हजार रुपये करने का फैसला किया गया। सीएम ने कहा है कि Jharkhand गठन के तेईस साल हो चुके हैं। तमाम संसाधनों से धनी होने के बावजूद पिछले दो दशकों में यह राज्य पिछड़ा है। हमारी सरकार ने तय किया है कि 2025 तक राज्य पर लगे पिछड़ेपन के टैग को खत्म करेंगे और विकास की लंबी लकीर खींचेंगे। Jharkhand के स्वयंसेवकों को चार साल में एक पैसा नहीं मिला। राज्य भर के पंचायत स्वयंसेवकों को करीब चार साल से पैसा नहीं मिला है। उन्हें उनके काम के एवज में प्रोत्साहन राशि मिलती है, पर एक भी पैसे का भुगतान नहीं किया गया। पंचायत स्वयंसेवकों का कहना है कि हर सदस्य का तीन से साढ़े तीन लाख रुपए बकाया है। उनसे पीएम आवास योजना की मॉनिटरिंग से लेकर सारा काम कराया गया। इसके अलावा भी अन्य काम कराए गए, पर पैसा नहीं दिया गया। वे बकाया की मांग अपने प्रखंड मुख्यालय से कर रहे हैं, फिर भी नहीं दिया गया। स्वयंसेवकों ने बताया है कि एक पीएम आवास में उन्हें करीब बारह सौ रुपये प्रति प्रोत्साहन राशि मिलती है। राज्य भर में अठारह हजार पंचायत स्वयंसेवक हैं। इनमें बड़ी संख्या में महिलाएँ भी हैं। राशि नहीं मिलने के कारण आर्थिक स्थिति खराब हो गई है। दारोगा इंस्पेक्टर कर सकेंगे एससी एसटी केस का अनुसंधान, अधिसूचना जारी। दारोगा इंस्पेक्टर एससी एसटी उत्पीड़न केस का अनुसंधान कर सकेंगे, इस बाबत अधिसूचना जारी कर दी गई है। Jharkhand सरकार की अधिसूचना के मुताबिक एससी एसटी अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा नौ की उपधारा एक के तहत प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए अब राज्य के अधीन डीएसपी के साथ साथ दरोगा और इंस्पेक्टर स्तर के पदाधिकारी भी इन अधिनियम के तहत किसी विशेष न्यायालय के समक्ष व्यक्तियों की गिरफ्तारी, अन्वेषण और अभियोजन की शक्तियां का इस्तेमाल कर सकते हैं। Jharkhand कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष को हटाने की मांग तेज। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणाम के बाद आंतरिक विवादों से जूझ रही Jharkhand कांग्रेस में एक बार फिर से प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर को हटाने की मांग तेज हो गई है। हालाँकि यह मांग वैसे लोग कर रहे हैं जो अनुशासनहीनता के कारण पार्टी द्वारा निलंबित हैं। दरअसल यह मांग तब उठने लगी है जब राजस्थान, छत्तीसगढ़ जैसे राज्य कांग्रेस के हाथ से निकल जाने के बाद प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने पार्टी के अंदर कार्यकर्ताओं को सम्मान देने संबंधी बयान दिया था। इसके अलावा मंत्रियों के व्यवहार कुशलता पर भी लगातार उठ रहे सवाल पर उन्होंने नाराजगी जताई थी।
देश में राजनीतिक वजहों से हत्या की सबसे ज़्यादा वारदात Jharkhand में। देश में राजनीतिक वजहों से हत्या की सबसे ज़्यादा वारदात Jharkhand में हुई है। एनसीआरबी की रिपोर्ट से इसका खुलासा हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2022 में Jharkhand में राजनीतिक कारणों से 17 हत्याएं हुई है। वहीं Jharkhand के बाद बिहार का दूसरा नंबर है, जबकि इस मामले में यूपी सबसे नीचे है। बता दें, वर्ष 2022 में देश में राजनीतिक कारणों से हत्या की सबसे अधिक वारदात Jharkhand में हुई है। यह तथ्य नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की ओर से सोमवार को जारी किए गए आंकड़े में सामने आए हैं। मिचौंग तूफान के असर को लेकर Jharkhand में अलर्ट जारी। मिचौंग तूफान के असर को लेकर मौसम केंद्र रांची की ओर से Jharkhand में अलर्ट जारी किया गया है। बंगाल की खाड़ी से उठे मिचौंग तूफान के कारण 4 दिसंबर से ही प्रदेश के विभिन्न जिलों में बादल छाए हुए हैं और कहीं-कहीं भारी बारिश भी हो रही है। इस तूफान का सबसे ज़्यादा असर किसानों पर पड़ सकता है। मौसम विभाग की चेतावनी किसानों के लिए जारी की गई है। बता दें, मौसम वैज्ञानिक अभिषेक कुमार ने अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि मिचौंग तूफान का असर Jharkhand में अगले दो से तीन दिनों तक देखने को मिलेगा। इसका सबसे ज़्यादा असर छः और सात दिसंबर को देखा जा सकता है। फिलहाल तमिलनाडु और दक्षिण भारत के इलाकों में मिचौंग की वजह से लोगों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तीन राज्यों के चुनाव परिणाम का Jharkhand में नहीं पड़ेगा कोई असर, Cm Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि तीन राज्यों के चुनाव परिणाम से Jharkhand में कोई असर नहीं पड़ेगा। उन्होंने कहा है कि ऐसी स्थिति पहले भी आई है और पहले भी ऐसी संभावनाएं देखी है, उस वक्त भी कोई असर नहीं देखा गया था। उन्होंने कहा है कि जो जैसी मेहनत करेगा परिणाम वैसा ही आएगा। श्री सोरेन गिरिडीह में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। पत्रकारों के एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा है कि बोलने की स्वतंत्रता सबको है, जनता को निर्णय करनी है, उसे दुनिया देखती है। इंडिया की बैठक में शामिल होने के सवाल पर श्री सोरेन ने कहा है कि अभी व्यस्तता है, देखते हैं। इस बारे में उनकी बातचीत कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से भी हुई है। कहा है कि कहीं भी कोई विवाद नहीं है। संताल परगना में पुलिस अधिकारी व जवानों की भारी कमी। संताल परगना में लंबे समय से पुलिस अधिकारी व जवानों की कमी है। हाल के वर्षों में दरोगा के पदों पर बहाली होने से रिक्तियों में कमी आई थी, लेकिन बदलते दौर में फिर से पुलिस पदाधिकारी व जवानों पर कमी से महकमा जूझ रहा है। स्थिति ऐसी है कि इस प्रमंडल के कई थानों में रिजर्व गार्ड तक नहीं है। ऐसे में विधि व्यवस्था की स्थिति उत्पन्न होने पर आसपास के थानों या जिला मुख्यालय द्वारा पुलिस लाइन से पुलिस पदाधिकारी व आरक्षी बलों को भेजा जाता है। ऐसे में कई बार स्थिति भयावह और विकराल हो जाती है। संताल परगना के देवघर जैसे जिले, जहां सालों भर पर्यटकों श्रद्धालुओं का आवागमन होता है, वीआईपी का मूवमेंट होता है, वैसे स्थल पर अकेले हवलदार के 135 व पुलिस बल के तीन सौ उनचालीस पद खाली पड़े हुए हैं।
हेमंत राज में जनता सुरक्षित नहीं, बाबूलाल मरांडी। पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कानून व्यवस्था को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर तीखा निशाना साधा है। उन्होंने पाकुड़ रवाना होने से पूर्व मंगलवार को दुमका परिसदन में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा है कि हेमंत सोरेन के मुख्यमंत्री रहते इस राज्य की जनता अपने को सुरक्षित महसूस नहीं कर सकती। पुलिस का काम अपराधियों को पकड़ना और उसे सजा दिलाना है, विधि व्यवस्था को दुरुस्त रखना है, लेकिन यहाँ तो पुलिस को वसूली में लगा दिया जाता है, तो वह अपना काम कैसे कर पाएंगे। श्री मरांडी ने धनबाद जेल में अमन सिंह की गोली मारकर हत्या के मामले में कहा है कि इस घटना ने राज्य सरकार के कानून व्यवस्था की पोल पट्टी खोल रखी है। उन्होंने कहा है कि इस मामले में जेल के वरीय अधिकारी मिले हुए हैं, बिना उनके मिली भगत के पिस्टल जेल के अंदर जा ही नहीं सकता। झारखंड के सात जिलों में 10 से शुरू होगा पल्स पोलियो अभियान। झारखंड के सात जिलों बोकारो, देवघर, गिरिडीह, जामताड़ा, पाकुड़, रामगढ़ और साहिबगंज में 10 दिसंबर से पल्स पोलियो अभियान का दूसरा चरण शुरू किया जाएगा। इस अभियान में नवजात शिशु से लेकर पाँच वर्ष तक के लाखों बच्चों को पोलियो ड्रॉप पिलाई जाएगी। भारत को वर्ष 2014 में ही पोलियो मुक्त घोषित किया जा चुका है, लेकिन भारत के पड़ोसी पाकिस्तान, अफगानिस्तान जैसे देशों में अभी भी इसका वायरस मौजूद है। ऐसे में विश्व स्वास्थ्य संगठन की पहल पर उससे बचाव के लिए भारत में सतर्कता बरती जा रही है। धन्यवाद।